दोस्तों MIUI 12 का पहला अपडेट, फस्ट अपडेट यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है काफी सारे लोगों ने अपडेट कर लिया है किन-किन डिवाइसे को अपडेट मिला है, कैसे आप अपडेट कर सकते हैं वही आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल बटन को दवा दो ताकि आपको इसका रिव्यू सबसे पहले मिल जाए तो ये वीडियो यहाँ पर निकल कर आया है, क्लोज बीटा रोम है आप देख सकते हैं, सैटिंग में उन्होंने जाके जेक किया अपडेट यहाँ पर इनको लिए आया हुआ है बीटा अपडेट है, और आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कॉंटेंट है वो आपको यहाँ पर इंगलिस में देखने को मिल जाते हैं, चेंज लोग और M.I.O.E. 12 का 20.4.27 यानि 27 अपरेल आज की ही डेट का अपडेट यहाँ पर निकल कर आया है तो यह एक वीडियो निकल कर आया है, अब मैं बता देता हूँ आपको किन-किन डिवाइस के लिए अपडेट रिलीज किया गया है चाइना में तो गैस दो डिवाइस, तीन डिवाइस हैं, Mi 10, Mi 10 Pro, Redmi Note 5 फिलहाल जब तक मैं यह वीडियो यहाँ पर रिकोड कर रहा हूँ, तब तक के लिए तीन डिवाइस के लिए अपडेट निकल कर आया है Redmi Note 5, जिसे इंडिया में Redmi Note 5 Pro के नाम से जाना जाता है इसके अलावा, Mi 10, Mi 10 Pro, यह तीन डिवाइस है जिसके लिए अपडेट यहाँ पर निकल कर आया है यदि आप मेरे टेलिग्राम ग्रूप से जुड़े हूए हैं, तो मैं पहले ही वहाँ पर चीज़े शेयर कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं तो यह तीन डिवाइस है, इनके लिए अपडेट आया है, डाउनलोडिंग लिंक मेरे गूरूप में आपको मिल जाएगी आपको TWRP से इसे इंस्टॉल करना होगा, यदि आप Redmi Note 5 Pro यूज करते हैं, तो आप इसे अपडेट कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि MIO 12 में क्या कुछ फीचर आपको देखने को मिले, यदि आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए यहाँ पर इसका रिवी वीडियो लेकर आउँ, तो थोड़ा सा वेट आपको यहाँ पर करना होगा, जैसे ही मैं यहाँ आपडेट करता हूँ, और इसका र पारा का जो फर्स्ट रिवी वीडियो है, आपको सबसे पहले यहाँ पर देखने को मिल जाएं, गाइस इस वीडियो में एक छोटी सी चीज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, जो डिवाइस है उपर आपको डिवाइस मॉडल, रेडमी नोट फाइफ प्रो, यहा कराता हूं तब तके लिए चैनल को सब्सक्राइब करकर रख लीजिए ठैंक यू गाइट्स ये वीडियो देखने के लिए